आज जिसका जो कारोवार है आप अपने आपको जवाब दे लिए बात सुनके आपकी नमाद में आपके कारोवार के बारे में सुचते रहते हैं कपड़े वाला कपड़ों का लोहे वाला लोहे का लकड़ी वाला लकड़ी का कंसर्शन वाला कंसर्शन क्या क्या हमारी नमाजों से तबज्जों नहीं चले गई क्योंके कारोबार में ऐसा दिल लग चुका है दुनिया में जीजों में ऐसा दिल लग चुका है अब घर को जाके क्या खाना है कंशाम में का निखना है परसुन खान जाना है गावत का जानी वाली है सारी चीजे सोचने का अग्दा नमाज हो गई वाल्दी नसीब यदिद इसके हाथ में अल्ला के निचुन का जाने किसके पीछे पर गए काबिले थरा मुज़रगों खवातीन और अजीजन और जवांसाथियो अल्ला अज्वजल जो रबी आलमीन है तमाम किसम की तारीफें सिरacağım उसी के लिए जिसकी तारीफ के बारे में खुद आल Jacob झाल जूर बारे में खुड आजो आज़ास की अउज़े में रिशाथ फरमाया کہ تمام قسمی تعریفیں اگر کسی کے لئے ہو سکتی ہیں تو صرف اللہ عز و عجل کے لئے ہو سکتی ہیں پھر اللہ سبحانہ وترہ نے یہ بتایا آخر تعریف کا حفดار اللہ سبحانہ وترہ کیوں ہے فرمائے الحمد للہ رب العالمین اسی لئے اللہ عز و عجلی تعریف کا صداوار ہے کیونکہ وہ عالمین کا رب ہے اللہ ماشی غثیمر رحم العلہ نے کہا یہ عالمین لفظ کا معنی یہ ہے कि अल्लाह की जात को छोड़कर सारी काइनात जिसका इल्म मुझे है या जिसका इल्म आपको हो या ना हो जिसका इल्म हमें दिया गया या जिसका इल्म कभी नहीं दिया जाएगा आलमीन के अंदर सारी काइनात अल्ला को छोड़कर के लिए और उसकी अजमत उसकी किवर्याई को अज़ अज़ बजल ने कुरान मजीद की सबसे जबर्दस आया जिसको अल्ला के नभी ने कहा फरमाया कुरान मजीद की आयत अल्कुरसी में कि उसकी कुरसी ने जमीन और आसमान को खेर रखा है अबन अबास रौदियालाहू कहते हैं यहां कुरसी से मुराद मौदियुलकदमैन है यानी खदम रखने के जग़ा और फरमाया अल्ला अज़ बजल की अजमत उसकी किवर्याई समझने के लिए के इनसान जान ले के तुम्हारा रब क्या है फरमाया मौदियुलकदमैन की मिसाल ऐसी है गोया एक बड़े रेगिस्तान में जब एक अंगोटी फेक दी जाती है उस अंगोटी कोई खद्रोखीमत नहीं होती उस रेगिस्तान के सामने कहा अल्ला अज़ बजल के जो मौदियुलकदमैन जो अल्कुर्सी है जिसका तस्किरायत अल्कुर्सी में किया गया अपने रब की अजमत और किब्रियाय को हम समझें कहा इबन अब्बास रदियुल्लाहुने साथो आस्मान और साथो अस्मान और साथो जमीनों की मिसाल अल्कुर्सी के सामने ऐसी है गोया रेगिस्तान में साथो आस्मान और साथो जमीने अंगोठी बनाकर फेग दिये गए है अलकुर्सी की वुसद उतनी बड़ी है और कहा अलकुर्सी वो जो मौद्युलकदमेन है उसकी वुसद का अंदाजा लगाई है अल्ला के अर्श से के अर्रह्मान अला अर्श यस्तवा जिस अर्श पर अल्ला मुस्तवी है कहा मौद्युलकदमेन की मिसाल अर्श के सामने ऐसी है गोया एक अंगोठी बनाकर रेगिस्तान में फेग दी गई उतनी उससद अल्ला की अर्श की है الحمد للہ رب العالمین تمام قسم کی تعریف اللہ کے لیے جو موضی الخدم عین کا خالق ہے جو عرض کا مالک ہے تمام قسم کی تعریف اللہ عز و جل کے لیے اس کی عظمت اور بڑائی سمجھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے لیے جو بے چین و بے قرار ہوتے کہا اللہ عز و جل نے حریص ہے تمہارے متعلق اتنے حریص ہے تمہاری خیر کے تمہاری بھلائی کے کہ راتوں کو نہیں نہیں آتی جب لوگ اسلام قبول نہیں کرتے تو آپ کو ایسا محسوس ہوتا آپ جان گوادیں کے سوچ سوچ کر اللہ نے کہا اتنا مت سوچئے آپ کا کام تو پیغام پہنچانا ہے لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم طرح طرح کے طریقے اپنا کر امت کو نصیت کرتے جس میں ایک طریقہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو چند ایسی چیزوں سے آغا کرتے آغا کرنے کے لئے قسم کھاتے جہاں پر بخاری شریف میں باویس مقامات پر اس حدیث کا تذکر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ملا ہے جہاں ایسی خاص باتوں سے امت کو روکنے کے لئے امت کو ڈرانے کے لئے امت کو نظبیت کرنے کے لئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں والذی نفسی بیدی اس ذات کی قسم ہے جس کے ہاتھ میں میری جان ہے اس کے بعد کچھ بات کہتے ہیں وہ ذات کون ہے موڑی الخدمین کا مالک الارج کا مالک ساتوں زمین اور آسمان جس موڑی الخدمین کی حیثیت اچھ ارج کے آگے کنگوٹھی کے مالک ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی نصیحت انشاءاللہ دو نصیحت جمعہ کے خدوے میں میں اپنے لئے سیکھنے کوشش کروں آپ اپنے لئے سیکھنے کوشش کریں والذی نفسی بیدی کے ذریعے قبل اس کے کہ والذی نفسی بیدی کہا جائے اللہ ما شیخ غثیم الرحم اللہ کہتے ہیں اس کی شرح میں والذی نفسی بیدی کہنے میں دو معنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں ایک تو معنی یہ جب یہ بات کہی جاتی ہے تو اس کے آگے جو بات کہنے والی ہے وہ بہت ہی امپوجنڈ بات ہے اس کو تم ذرا سا بھی معاملی نہیں سمجھ سکتے دوسرا اللہ ما شیخ غثیم نے کہا جب کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم والذی نفسی بیدی کہہ کر کوئی بات کہتے اس کا مطلب یہ ہے میں اب جو بات کہنے والا ہوں اس میں جھوٹا نہیں ہوں اگر میں جھوٹا ہوں جس کے ہاتھ میں میری جان ہے وہ میری جان نکال لی اپنی امت کو نصیحت کرنے کے لیے اتنی بڑی قسم کھا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس معنی سے اس intended meaning سے اللہ ما شیخ غثیم نے کے بعد کہتے ہیں سب سے پہلا جائزہ میری اور آپ کی زندگی مگر کرنا ہے تو اس وقت ہماری غیرت کا جائزہ لینا ہے جو ضمیر جیسے کہا جاتا ہے دل کا ارادہ جیسے کہا جاتا ہے نفس کا سکون جیسے کہا جاتا ہے یا غیرت جیسے کہا جاتا ہے کہ دوسروں کی تڑپ یا دوسروں کیلئے فکر خاندان والوں کے لیے فکر پڑوسیوں کے لیے فکر مساجد کی تعمیر کے لیے فکر دین کی سربولندی کے لیے فکر ایک مسلمان کے لیے فکر ہونا بھوکوں کے لیے فکر ہونا غریبوں کے لیے فکر ہونا मसाफिरों के लिए फिक्र होना दीन के सरबुलंदे के लिए फिक्र होना मदारिस बनाने के लिए फिक्र होना दीनी काम करने के लिए फिक्र होना उल्मा के लिए अपने दिल में गीरत होना जिन्दगी के समाम काम में जहां गीरत की जरुरत होती है पहली हदीस से उसका जाय जाने बुखारी शरीफ की हदीस और अल्ला के नबी सी लिए अल्ला की खित्मत में एक मलमल का बहुती खुबसुरत इंतिहाई खुबसुरत कपड़ा पेश किया गया जब आज स्वाल अल्ला की खित्मत में उसकपड़ा आया तो लोगों ने लगने नबी के हाँ से उस कपड़े को ले लिया और इतना हैरस जपते होगे उस कपड़े को देखндेए उसके मुलाइमपन को देखने में उसकी खुबसूर्टि को देखने में एक बादे गलेते जा रहा है एक के बादो लेकि जाते हैं सहाबा की जमाद में थे कपड़े की खुबसूर्ती बावावा करते और जब अरल्ला के नबी स्ष में रिए क्या हुप सहावा ने एक चुट उकर का अल्ला के नभी सुलम बेशक ये कपड़ा ही ऐसा है एक तरफ हमारी गीरत एक तरफ ये मलमल का कपड़ा दूसरी करव वल्लदी नफसी भी अदी अल्ला के नभी सुलम ने सहावा किस कैफियत को देख कर कि एक कपड़े के पीछे इतने गिर्विदा होगे सामने रसूल वेटा है आखिरत का मिशन है दीन की सर बुलंदी है रिष्टेदार है यतीम है मिस्खीन है खराबतदार है दोस्त अभाब है मदारिस है मसाजित है दीन की सर बुलंदी है कहा क्या इसको देखकर परेशान होगे वल्लदी नवसी वीदी अरे उस्वाद की खसम है जिसके हाथ में मेरी जान है अरे मेरे सहाभी साथ को जन्ट में जो दस्ति दी जाने वाली है वो इस कपड़े से बहुत ज्यादा बेहतर है वल्लदी नवसी वीदी उस जाग की कसम है जिसके हाथ में मेरी जान है कि मामुली कपड़ों की कुबसूर्टी के पीछे तुम गिर्विदा होकर क्या जिन्दगी के मस्दद को भूल चुके गीरत का मैं अपनी अंदाजा लूँ गीरत का आप अपनी अंदाजा ले हमारी अर्ते अपनी गीरत का अंदाजा ले कि आज हमारी जिन्दगी का मिजाम बिलखुस अल्ला का इसान अल्ला का गास वजल इस शहर पर ये है कि सारी दुनिया या हिंदुस्तान के बेस्तर अलाखे इस सौथ परेशानी में है लेकिन हैदरबाद में एक ऐसा आमन ऐसा सुकून अल्लाह अज़वज ने देखिया इस सुकून का अंडियो अडवांटेच उठाते वे इस सुकून से नाफरमानी की दिरफ लोग जाते वे अपनी गीरत को मारते चले जा रहे हैं मिजास तो ये हो गए आज कि हमारी जिन्दगी का रवया बस तीन से चार चीज़ों में घुम रहा या तो कपड़ों की गुफटगू शाफिं की गुफटगू या खाने पीने की चीज़ों की गुफटगू या दावतों की गुफटगू या सोशल मीडिया की गुफटगू ये चार चीजों में खाली जिन्दे की तबाफ कर रही बस क्या काए क्या भी ए क्या पकाएंगे क्या लेंगे शाम को क्या करेंगे कल क्या पकाएंगे दावत में का करींगे उन क्या करींगे उनकी दावत कब है उनकी दावत कब है अपने बहुत दीसे ने रखे अपने घर में दावतों की खाना इसकी गुफटगू दावत इसकी गुफटगू शापिंग इसकी दाखुटगू कपड़े खरीड़ने बकिटा खरीड़ने चंबुआ खरीड़ने यही जिन्दगी हो गई बिलकुल हलाल चीज़े आपकी शापिंग बिलकुल हलाल चीज़े आपकी दावते हैं बिलकुल हलाल चीज़े आपका खाना लेकिन आपका खाना आपकी दावते हैं आपका गुफटगू अगर आपकी खीरत मार रही है तो अब अफसोस की बात है अल्ला के ने बिसमों ने इ कहा वल्लदी नफसी वी यदी क्या हो गया साहब तुम्हारे सामने वक्त का रसूल बेटा है एक मामली कपड़े के पीशे दीवाने होते चले जा रहे हो ये कपड़े खाने पीने बस ये हलाल है बेशक इसमें कोई चीश हराम नहीं है लेकिन हमारी गीरत को अगर धका लग र तो हमरे एक सुकतीस में बिसमिल्लाही रह्मानी रहीम वला तमुदन आइनेका इला मा मत्ताना भी अजवाजं मिनहुम जहरता लहाती दुनिया लिनफ्तिनहुम फी वरिज्कु रब्बीका खेरू अबकार खबरदार सोचना देखना खरीदना तो बात की बात अगर तो मा जिन्या की जीनत और एश उश्रक के तोर पे दे रखा है वरिज्कु रब्बीका खेरू वबखा क्या कपड़े शापी इन चीजों के पिछे दिल लगाए बैटे हो जिसकी तुम्हारे पाद इससे ताद नी है वरिज्कु रब्बीका खेरू वबखा तेरे रब का दिया जो कुछ तेरे पास से बहुत बहतर और बाकी रहने वाला है अगर आज रिक्षा है अगर आज आटो है अगर आज ठेला बंडी है अगर आज आज मेकानिक है वरिज्कु रब्बीक खेरू अब खायरू अब खातिर रब का दिया जो कुछ तेरे पास से बहुत बहतर और ब परेशान हूं भई, मोबाइल फोन 30,000 का खरीदने पैसे नहीं है, परेशान हूं भई, जेमें आपके 43,000,000 रुपे आप गड़ खरीद ना सोच रहें, एक करोड़ का, परेशान हूं भई, अरे ये परेशानी नहीं होती भई, ये तो आपकी खायशात है, जिसको आप परेशानी का लिबादा पेना रहे हैं, वल्लदी नवसी भी यदी, उस जात की कजब में जिसके हाथ में मेरी जाने अल्ला के नभी सुल्म ने का, ये क्या हो गया, कि मामली चीज़ों के पिछ इतनी दिल लगी तुमारी हो गई, कि गीरत मरती चली जा रही है, सारी के शहरों का आज मामला लें, गाए के नाम बे मुसल्मानों का मारा जा रहा है, और आप ये चहें, ये पैंट घस गया, फिर इसको कब खरीदूं, ये पैंट नया हो गया, इसको दो बार पेन लिया, फिर कब खरीदूं, गीरत इतनी आज मर गई एक मस्जिद, एक में दो गाई उसके जो बच्चे खरीद के घर को ले जा रहा था, ये कहकर कि तो गाई की स्मगलिंग करने वाला है, पीट पीट कर मार दिया गया, और हत्तों ये हो गई, कि जब आए दारोगा, तो पहले गाईों को ले जाके जो सो आशरम में बांदे उसके बाद इसको उ नमादे जनादा गयबाना पड़ी, क्या हम इतनी गीरत मर गई, क्या हमारी दावतों नाज, गाने, खाने, पीने, कपड़े, दावतें सोशल मीडिया के पिछे, इतनी गीरत मर चुकी है हमारी, कि एक मुसल्मान को मारा जारा तो नमादे जनादा गयबाना पड़ने की कि ऽो क्या वो काफिर था अरे हमारी खाव्म का थाना कि आ लड़ें के नहीं भारते आपको लेकिन नमादेजनादा खेवाना का क्या नहीं रखता हूं फिर बड़ी शान से आप सोशल मेडिया पे भेज रहे गाłę के लिए मार दिया गै, गाय के लिए मार दिया गै, अरे वैसे भेजo आओ नमाद चनादा गईवाना पड़ेंगे, जब खीरत मर जाती, बिल्स ओर जब मामली कपड़ों के पीछे दिल लग आता या घड को सजाने में पेंट होके है फिर पेंट होने में जब दिल लग जाता तो ऐसी ही हुजाता अकबर खान क्या चॉबीस लोग मर गए दो महिने में किसी के नमाज़ाना ने पड़ी गए 24 سے 37 लोग मर गए कुछ नहीं सबसे पहला असर जो हुआ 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 गीरतों पर हुआ जायदा ले लीजे दुनिया दारी हर जुमा में इमाम साब आपके सामने आके क्या पढ़ते है सुरत अला की आकरी आयते हर जुमा में तक्रीबन एल्युदित मसादिने पढ़ जाती है क्या कहकर बल्तु सिरूनलहयात दुनिया वलाखिरतु खेरू अब खा तुमने जिन्दिया की जिन्दगी को बहुत तर्जी दे दिया है लेकिन आखिरत तो खेर और हमेशा रहने वाली है क्यों अक्बर खान याद नहीं रहता क्यों मदारिस याद नहीं रहते क्यों इसलामी काम याद नहीं रहता क्यों जकात सद्का गरवा को देना याद नहीं रहता क्यों मसादित की तामिर याद नहीं रहती क्यों दीनी मदर्सों की तामिर याद नहीं रहती क्यों अपने बच्चों की तालिम और तर्वियत याद ने रहती गीरत मर गई दूसरा असर वल्लदी नफसी बियदी जो मामली कपड़ों के चीज़ों के पीछे पड़े हैं दूसरा असर जो हुआ इन चीज़ों का वो हमारी अबादतों पर हमारी लिष्चेदारियों पर और हमारे अखलाख पर हुआ आज जिसका जो कारोबार है आप अपने आपको जवाब दे लिए बात सुनके आपकी नमाज में आपके कारोबार के बारे में सुंचते रहते हैं कपड़े वाला कपड़ों का लोहे वाला लोहे का लकड़ी वाला लकड़ी का कंस्रक्शन वाला कंस्रक्शन क्या क्या हमारी नमाजों से तबज्जों नहीं चले गई क्योंके कारोबार में ऐसा दिल लग चुका है दुनिया वी जीजों में ऐसा दिल लग चुका है अब घर को जाके क्या खाना है कल शाम में का निकलना है परसुम का जाना है दावत का जानी वाली है सारी चीज़ें सोचने का अग्दा नमाज हो गई वल्लदी नसीब यदीद इसके आद में अल्ला के निच्छन का जाने किसके पीछे पड़ गए आज नमाजें कमर्शे हो गई आज इस्षेधारियां कमर्शे हो गए आज अखलाखियाद कमर्शे हो गए सुभान रर। आप बोड़ रहे हैं मगर कौन है सुभान रभ आज niż मैं और आप कहेंगे हो आजिम वो अजबत वाला रभ कौन है नहें मालू जबान पे तो सुभान रबिल आला, सुभान रबिल आजीम है लेकिन तवज्जव दुकान की तरफ, कपड़ों की तरफ, गरवाली की तरफ, बच्चों की तरफ, पक्वान की तरफ, टीवी की तरफ, काने की तरफ, सोचल मीडिया की तरफ अल्ला के नभी इस्राम ने कहा अल्ला अज्वजल ऐसे लोगों की दुआ को खुबूल नहीं करता जिसका दिल अल्ला की यास से गाफिल हो जबान पे तो अल्ला है लेकिन तवज्जों में अल्ला नहीं रिष्षेदार यहां आज कमर्शल हो गई जहां दो रिष्षेदार मिले सलाम अलेकुम आलेकुम सलाम दूसरा सवाल कैसा चर्रा कारोबार क्या कर रहें कारोबार बहुत से बहुत हो गया क्या पढ़ रहें आपके बच्चे इंटर इंटर में छे क्या पढ़ाने का इरादा है बस रुखा छपा के मरगِ غیرت रिष्यदारी कमर्शल इबादते कमर्शल अखलाग कमर्शल ऐसे कमर्शल अखलाग रिष्यदार से मिलने का तरीखा लग एक गेर मुस्लिम अगर आप से बिजनेस करने वाला है उन्हें आगे आपकी दुकान पे उटके अधर ढ़्यादे रिष्यदार आपसे भी ने मिलते वैसे मिलेंगे उससे अखलाग कमर्शल अखलाग कमर्शल अखल रिष्यदारिया कमर्शल क्यों वल्लजी नफसी वियदी मामली कपड़ों के पीछे पड़ गए दिल इतना ठक गया दिल इतना दुनियादारी में हो गया बेशक हलाल है दुनिया के सारे का जो आप करेंगे हलाल तर पर मगर इसका नुकसान भुगतना पड़ेगा सबसे बड़ा नुकसान हमारी गीरत मर जाने का है दूसरा हमारी अबादत और रिष्यदारियों अखलाक का जो नुकसाने इसको समारी है अतना मामली मसम जो साद को जो रुमाल जन्नत में दिया जाएगा अर ये तो इससे भी बहतर है एक सहाबी अल्लाह के नुकसाने के बाद दौड़ते हुए सुर निसा सुर नमबर चार आयत नमबर 69 की तफसीर में वाकिया मिलता है दौड़ते हुए आया कहा एल्लाह के रसूल सल्लाहु आल्यु वस्सलम मैं जब मेरी बीवी मेरे बच्चों के साथ मेरे घर में बैटा बैटता हूँ एल्लाह के नभी सुलम बेचे नी बढ़ जाती है बेकरारी बढ़ जाती है आपकी याद इतनी आती है बीवी बच्चों के साथ भी बैटे रहता हूँ तो मुझे बरदाश नहीं होता एल्लाह के नभी सुलम जब आप मदीने में होते हैं मेरे घर छोड़ कर निकल जाता हूँ बीवी बच्चों को छोड़ कर निकल जाता हूँ और मस्जिद नभी आकर एक छलक आपकी देख लेता हूँ जब आपका दीदार हो जाता है दिल को तस्कीन मिलती है दिल को करार मिलता है मैं चला जाता हूँ लेकिन अल्ला के नबी सल्लाव सिलम जब मैं अपनी मौत को याद करता हूं जब मैं आपकी मौत को याद करता हूं दिल फिर से बेचेन हो जाता है जब मैं मर जाओंगा जब आप वफात पाकर चले जाएंगे अल्ला तो आपको जन्नत देगा जन्नत में आप अलवसीला में ह मैं तो आप से नहीं मिल सकता अल्ला के नभी श्रम ने कहा तेड़ी तड़प और बेचेनी कुछ खास नजर आती है तो कपड़े शीचे कांट प्लास्टिक के चीजों वाला नहीं आप की तबियत कुछ और है अल्ला ने आप की शान में ये आएद नाजिल कर दी है मुल आएदा कर लिजे वा मैं युति आलाह वा र्रसूल फ़ उलाएका मा अल्जीन अन्वर्लाह अन्वर्लाव उल्यहिं मिन अन्वईजीन वस्चिद्दिग्वीन वस्चुवधाई वस्चालिषीन वहसुन अलाईका रूपीं ताफ जो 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 अधीदाने मिले गीरत नहीं मर सकती हमारी अगर इस खाउम की गीरत मर गई समझो दुनिया के आपकी बस्ती में कोई कटके मर गया था अगो परवाने हो सकती गीरत मत मार लिए ये दुनिया के चीदों के पीछे बस दुनिया तो आरजी है जिस से फाइदा उठाईए अल्ला की रदा कमाईए लेकिन सुच आखिरत की तरफ होना चाहिए दूसरी हदीफ मिजाज जिन्दगी का एक तो ये हिसा हो गया दूसरा हिसा ऐसा हो या जब बहुत ज्यादा आजाते ना पैसे या बहुत ज्यादा खाना पीना अच्छा गरवान हाथ को नौकर चाकर हच्ची जब हो जाती तो अल्ला महफूज रखे ऐसे शर्से लोगों का मिजाज अब तबदील हो जाता है मिजाज में तबदीली आती के बस अगर जिन्दगी सुकून की है और पांच वक्त की नमास की तुफिक इनको हो रही तो मिजाज ये बंजारा मुसल्मानों का सबसे बड़े धीनदार इनुच बाखी जितने भी है बस गाला दालना जैसा मच्छी को पकड़ते बैठते वैसे लोगों के बुरायों को निकालते बैठना इनों गाली दे दिये उनकी बच्ची भाग गई अरे उनों सूथ पर कारोबार कर रहे अरे उनका ये अहल हो गया दूसरा मिजाज ये बन गया जब लोगों को चाहिए शुकर गजरो खेर में गजरे मगर लोग गीबत का डंडा लेके जिन्दगी उच्छाते चले जाने लोगों की इन लोगों के लिए नसीहत अबु दाउत की हदीस अल्लामा शेख अलबान रह्म अलाने इस हदीस को जहीं कह अबु हुरेरा रौजिनों रावी हैं तवज़ दे जिन्दगी का मिज़ाच अगर हम फत्वे बाजी पर लग गए आम अदमी उल्मा पे आम अदमी इसलामी कामों पे आम अदमी अपने रिश्चेदारों पे पड़ोसियों पे दोस अहबाब पे मसाजिद के माओं उपे मसाजिद के मौजिनों पर ये जो जिन्दगी का मिज़ाच बन गया खाली गिनते जाना आव सलालाहु उल्हिए वसलम ने कहा बनी इसराइल में दो लोग ऐसे गुजर अबु दाउत की अदिस में दो लोग थे बनी इसराइल में दो नौजवान दोनों अल्लाह अज़वजल की रह में जुस्तजू करते थे उसकी रदा हासिल करने के लिए लेकिन एक का मिज़ाच ये था वो गुनेगार था मगर अल्लाह की तरफ लो लगाय हुआ था दूसरे का मिज़ाच ये था वो अबादतों में बड़ा आगे था और अबादतों के जरीए सद्खा खेरात के जरीए अपने रब की रजा हासिल करना चाता जब कभी वो अपने गुनेगार दोस को देखता तो कहता अरे गुनाद छोड़ दे अरे गुनाद छोड़ दे लेकिन गुनेगार दोस उससे कहता चुपकर भई मुझे मेरे रब के हवाले छोड़ दे मेरे रब को मैं राजी कर लूँगा लेकिन एक दिन ये नेको कार अदमी अपने गुनेगार दोस को देखता है देखकर कहता है अरे ये को ना किया छोड़ दे छोड़ दे उसने कहा मुझे मेरे रब के साथ छोड़ दे चला जा मुझे क्या तू मेरे ओपर निके बान मना कर बैच दिया गया है जो हर दम मेरी नेकियों के पीछे पड़ा है जो हर दम मेरे कामों के बिज़े पड़ा है चल क्ला की खशल्खें तुझे ला को जन्थ में दाखिनने करेगा हता के अधिस्यट आद्म Нे कि एक दिन ऐसा आया के दोनों मर गए और दोनों के दोनों को एक साथ अधिव जला की जर्बार में पेश किया गया अब लाख अधिव्जल मुखशने found by अधिक नेक आदमी से जो अपने गुनेगार आदमी के आईब निकालता था, पुकारा करता था, फत्वे देता था, बार बार बोलता था, तीरदा चीनी करता था, अल्ला ने उससे कहा, क्या मेरे हातों में जो खुदरत है, क्या तुझे वो खुदरत मिल गई, क्या तुझे उस बात का इल्म हो गया जो मेरे पास इल्म में मौजूद है तो अल्ला ने उस गुनेगार से कहा मेरी रहमत गालिब है मेरी रहमत से गुनेगार बंदे जन्नत में दाखिल हो जाओ और आई ने कोकार आई आई बादत गुदार तुझे जहन्नम में दाखिल किया जाता है अबू हुरिरा ने अब कहा सहाबा की भी सुन्नती किसम खाते थे ही कहा वल्लवी नफसी भी यदी अबू हुरिरा ने कहा उस जात की कसम है जिसके हाथ में मेरी जाने वो नेको कार आदमी ने अपनी जिन्दगी में सिर्फ एक जुमला ऐसा कह दिया उस एक जुमले की वज़े से उसकी दुनिया और आखरत तबाह हो गई क्या वला था अल्ला की खित्म तू तो जहन्न में जाने चवाला है फत्वे उने गुनेगार इने गुनेगार फलाव गुनेगार बिलकुल गुनेगार है उने 24 जुलाई इतेवी जुलाई को हैदराबाद के अंदर जो नंगा नाज बन्ला गुड़े में वहा बिलकुल गुना है बिलकुल हराम है इसमें कोई दोरा है ने लेकिन वही गुना को आप अगर दूसरों पे शेयर कर रहे हैं देखो कैसा गुना हुआ देखो कैसा गुना हुआ देखो जहन्नमियों को कैसा कर रहे आपको जहन्नमियों मुलने वाले उसको एक जुमला दुन्या आखरत तबाह कर देगा आप तो पहले शेयर करके वो लंगा नाज लोगों को और भी हैयाम कर रहे दूसरा ये वो जो मुसलमान का औवाब लोगों में घ्रण और आमार रहे ये खुद headers मुझी तो गुना है अपने मुसलमान भाई के एप पर्दा दा लो अगर तुम आखरे बेरे पर्दा दालना चाहते हो अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो पिर अल्लह तुम्हारे एबों को निकालने आ जाएगा और जब अल्ला तुम्हारे एबों को निकालने पर आता है तुम्हारे घरों में भी तुम्हारे गुराओं का परदा फाज कर देता है वल्लदीनसीवियदी एक जुम्ला जन्नती जिसको दुनिया समरिदी जहन्न में बेजा दिया अरवईन नवविया की हदीश नमबर तीन अल्ला के नभी सल्लाव लिए वस्लम ने कहा हम और आप किसी को देखकर या अपनी आपको आइने में देखकर अगर दाड़ी डियो सो हर्चीज आँकों में सुर्मा बदन पर अतर है धोका मत खा देए अपनी जात से भी कहा बंदा चालीस दिन तक अपनी मा के पेट में नुत्वे की शकल में रहता है फिर मजीद चालीस दिन अपनी मा के पेट में खून के लोथड़े की शकल में रहता है फिर मजीद चालीस दिन अपनी मा के पेट में बोटी की शकल गोश की शकल में रहता है गोया चार महीने जब मुकमल होते हैं आने वाला फरिस्ता मादर रहम पर आकर रुख फूक देता है और चार चीजों को लिख देता है इसका रिज्ग्या होगा ये नेको कार होगा या बदकार होगा इसके आमाल क्या होंगे इसकी हयात क्या होगी उम्र लिख दी जाएगी और चला जाएगा اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ने कहा जब वो चला जाएगा गसम है उस्जात की जिसके सिवा कोई माबूद नहीं बंदे को तुम देखोगे दुनिया के अंदर उठकर ऐसे नेक काम करता चला जाएगा के गोया लोग समझेंगे जन्नती है इतने नेक काम करेगा इतने नेक काम करेगा गोया इसके और जन्नत के दिर्मियान एक हाथ का फासला बैखी रह जाएगा यहां तक के तकदीर में लिखा फैसला आएगा यह जहन्नमियों जैसे अमल करने लगेगा हता के जहन्नम में जागिरेगा एक जुम्ला एक हरकत एक पल एक इरादा एक नियत एक फैसला दुनिया और आखरत तबाह कर सकता है मारी अल्ला उस एक से महफूज रखे जो तबाही को लेगे जाए हमको फत्वेवाजी बन करिये अपने नेकियों का जाइजा लीजे अपने नफस का जाइजा लीजे अपने आमाल का जाइजा लीजे अपने नवाफिल का जाइजा लीजे अपने अबादतों का जाइजा लीजे अपने कारोबार का जाइजा लीजे दूसरों का जाइजा लेने के लोगों को बुराई से रोकना नेकी के तरुब लेकर जाना हख बात है बल्ला गुड़े वालों को भी नेकी के नियसियत करो زینا کرنے वालों को भी नहीं कि किने सिहत करो लेकिन तुम फत्वा की सिपने लगा सकते अमँ आइशा को रोग दिया आलाके निश्रूम ने कहा आप صلु आलाहु ल्युस्लम के सामने आइशा ने रोदियो ल्लाहु उणा कहा आलाके निश्रूम मेरी सौतन सفیہ हैच क्या सفیہ का तो खद कम है इतना कहना था अल्ला के रसुल स्वल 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 ने का फत्व बाजी वाले मेरे बाई सुन ले मैं खुद भी सुनू कहा ल्ला के नभी स्वल ने आईशा तुने तो ऐसी बात कह दी है अगर तेरी ये बात समंदर में डाल दी जाए सारे समंदर का पानी खराब कर देगी मुबारक पुदियर रहमला ने कहा ऐसा आदमी जिसके पास समंदर जैसी ने किया हो लेकिन एक जबान का खलत इस्तेमार जुम्ला कस देना किसी पर फत्वा दे देना किसी पर समंदर जैसी नोकियों को तबाह कर सकता है बनी इसराइल का वो आदमी जो दुनिया में अबाद गुदार था लेकिन एक जुम्ले की वज़े से अबु हुरेला ने कहा वल्लवी नफसी भी दी ओ जात की ख़जमेटे सी दुनिया ज़ी जाने वो जहन्नम चला गया अपना जायजा लें अपने नफस की इसलाह करें माशे की तर ग Twoर करें घीरत मन बने घीरत मर गई किसी की परभाह होने वाली है बस्ती वालों का खियाल मसाजित का खियाल मदारिस का ख्याल अल्मा का ख्याल यतिमों का ख्याल मदर्सों में पढ़ाने वाले असादेदा का ख्याल ये औरतें जो पढ़ाती है इन का ख्याल ये मर्द जो पढ़ाते हैं इन का ख्याल मस्जिद के इमाम का ख्याल मस्जिद के मौजिन का ख्याल मस्जिद के पत्थर धोने वाले का ख्याल मस्जिद की सदारत निवाने वाले का ख्याल आपके निसेदार का ख्याल आपके दोस्तों का ख्याल आपके ससुराओ वालों का ख्याल ननियाल ददियाल छचेड़े मुमेरे फुपेरे हर मुम्किन हग तक जो हो सकता है आगे बढ़ते रही है अल्लाह अज्ज़ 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 अम तमाम के साथ भलाई खेर और आसनी का मामला करे वसलोलाहु अला नबीन मुहम्मद वाला आलिही वसाहभी वसल्लमत असलिमन कथीरों कर दो दो हम मुहम्मद